सब्सक्राइब करें मेरे channel S K coaching centre dot com को और बेल आइकन दबाएं मेरे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
दोस्तों नमस्कार, मैं हूं विजय। स्टूडेंट्स लोग मुझे vijay_ sir के नाम से जानते हैं और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel S K coaching centre dot com. यदि पूरा कहा जाए तो SHISHU KALYAN COACHING CENTER Shivdaha 63। दोस्तों, आज का यह वीडियो ट्यूटोरियल उन बच्चों के लिए बहुत ही उपयोगी सिद्ध होने वाला है, खासकर जो इस बार मैट्रिक की परीक्षा देने जा रहे हैं BIHar BOARD से। और बदले हुए पैटर्न के अनुसार जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है, इसकी महत्ता बढ़ जाती है, क्योंकि इस बार से 60% क्वेश्चन आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन रहेंगे, जिसमें से 50% का जवाब देना होगा। इसी पर मैंने संस्कृत विषय के लिए सीरीज लाया हूं मैं, 1 से 14 पाठ। जैसा कि आप जानते हैं, आपके जो मेन बुक है पीयूषम और एक द्रुत पाठ है, उसमें से पीयूषम के लिए भी मैंने वीडियो बनाया है, जो कि एक से लगातार 14 सेट होगी, होगी उसकी, और प्रत्येक सेट का अपना एक महत्व है। मैं बता दूं कि आप जब फुर्सत में हो तो इस वीडियो को देखें। ऐसा नहीं कि आप कहीं जा रहे हो और कहीं खड़े हो और आपने वीडियो चला दिया और देख रहे हो, बिल्कुल नहीं। करना क्या है आपको कि जब आप पढ़ाई की मूड में हो, जिस समय आप पढ़ा-, अपनी पढ़ाई करते हैं, उस समय क्या करें कि एक कॉपी ले लें, एक पेन ले लें, और हर वीडियो में चूंकि अलग-अलग क्वेश्चन है, मैं बताऊंगा, हर वीडियो के शुरू में मैं बताऊंगा कि कितने क्वेश्चन हैं, उतना क्वेश्चन आपको कॉपी पर लिख लेनी है और उसके साथ-साथ आपको भी प्रैक्टिस करनी है। मेरे बोलने से पहले आप अपना जवाब तैयार रखेंगे और अंत में मुझे कमेंट्स करके यह बताना है कि आपके कितने सही हुए। इस वीडियो को देखने से आपको यह लाभ होगा कि आप न केवल ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के आंसर आपके ठीक हो जाएंगे, आप में वो क्षमता आ जाएगी। मैं ट्रिक भी बताऊंगा कि यह ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का उत्तर ये है तो क्यों ये है, क्योंकि केवल यदि उत्तर बतानी हो तो आपके पास बहुत सारे गाइड्स होंगे, गेस पेपर होंगे, बुक्स होंगे, लेकिन मैं बताऊंगा कि इसका आंसर यही क्यों है। दूसरी बात, इससे न केवल ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बल्कि आपके व्याकरण की भी तैयारी हो जाएगी। और व्याकरण की तैयारी का मतलब आप समझते हैं कि 50% जो क्वेश्चन आते हैं वो व्याकरण पर आधारित होते हैं। आप अनुवाद करना भी सीख जाएंगे, पत्र लेखन, जो अनुच्छेद लेखन आता है, इससे भी आपको सहायता मिलेगी। तो आप सबसे पहली बात यह है कि आप वीडियो को स्किप बिल्कुल नहीं कीजिएगा, शुरू से अंत तक वीडियो को देखिएगा, तभी आपको पूरा समझ में आएगा और इससे आप लाभान्वित होंगे। तो जैसा मैंने पहले कहा है कि आप, आप एक कागज और एक कलम ले लें, उस पर जितने भी वीडियो आएंगे मैं शुरू में बताऊंगा कि कितने प्रश्न हैं, उतने प्रश्न लिख लें, और उसके साथ साथ पढ़ाई करने का जो समय होता है आपका, उसके उस समय में आप तैयार हो जाएं और वीडियो चला करके आप अपनी पढ़ाई करें। अंत में कमेंट्स मुझे करें कि मुझे इस प्रश्न में यहाँ ये समझ में नहीं आ रहा है, मैं समझाने का पूरा प्रयत्न करूंगा।
जैसा कि आप मेरे इस थंबनेल में अब देख रहे हैं कि द्वितीय पाठ पाटलिपुत्र वैभवम जो आपका है, इसका मैं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन लेके आ रहा हूँ। सेट दो है। जिन लोगों ने अभी तक सेट वन नहीं देखा है उसका डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, आप देख लेंगे। वीडियो आरंभ करने से पहले मैं कुछ बातें बताना चाहता हूं कि आप यह वीडियो उस समय देखें जब आप पढ़ाई के मूड में हो। ऐसा नहीं कि चल रहे हैं, कहीं सोए हुए हैं या फिर दूसरे काम में लगे हुए हैं तो वीडियो देख लिए, बल्कि आप जिस समय पढ़ने बैठे उस समय यह वीडियो देखें। और करना क्या है आपको, तो मैं बता रहा हूं कि इस सेट में कुल चौवन क्वेश्चंस मैंने लिए हैं। तो आप क्या करें कि एक से लेकर के चौवन का क्वेश्चन का नंबर लिख लें और मेरे साथ आप भी इसकी तैयारी करें। मैं मेरे उत्तर बोलने से पहले आप अपना उत्तर लिख लें और अंत में मुझे कमेंट्स करके बताएंगे कि आपके कितने उत्तर सही हुए। और यदि आपको किसी प्रश्न में कठिनाई हो, किसी का किसी में संदेह हो, तो तब भी आप मुझे कमेंट्स करेंगे कि मुझे ये समझ में नहीं आ रहा है या, या उसका उत्तर ऐसा हो सकता है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आप तैयार हो जाएं। एक से लेकर के चौवन का प्रश्न का सीरीज नंबर जो है आप लिख लें। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन जो आप देख रहे हैं, पहला क्वेश्चन है कि पाटलिपुत्र वैभवम पाठे कस्य नगरस्य वर्णनम अस्ति। इसका अर्थ यह हुआ कि पाटलिपुत्र वैभव ये जो पाठ है आपका, इसमें किस नगर का वर्णन है। ये पहला है आराया पाटलिपुत्रस्य बोध गयाया राजगृहस्य, तो स्वाभाविक है पाटलिपुत्र है, तो इसका आंसर होगा पाटलिपुत्रस्य, पाटलिपुत्र का, यानी पहला का आंसर हो गया आपका बी। दूसरा प्रश्न है कि बुद्ध काले पाटलिपुत्रस्य नगरस्य नाम किम। बुद्ध काल के समय में पाटलिपुत्र नगर का नाम क्या है या क्या था, तो इसका आंसर हो जाएगा सी, पाटलिग्रामः, याद रखेंगे। तीसरा प्रश्न है कि पाटलिपुत्रम कस्या तटे अवस्थितः। पाटलिपुत्र नगर किसके किनारे अवस्थित है? किसके किनारे? यमुनाया, सोनस्य, गंडकस्य, गंगाया। तो सभी लोग जानते हैं कि तीन का आंसर होगा डी, गंगाया। चौथा है कुटनीम काव्यस्य रचनाकारकः। कुटनीम काव्य के रचनाकार कौन है? तो चार ऑप्शन दिए गए हैं, दामोदर गुप्त, समुद्रगुप्त, चाणक्य, विदुर। तो इसका आंसर हो जाएगा चार का ए, दामोदर गुप्त है। पांचवा, नगरस्य पालिका देवी का अस्ति। नगर की पालिका देवी कौन है, यानी किस नगर की देवी के नाम पर इसका नगर पटना भी पड़ा तो मिलता जुलता नाम है, दुर्गा देवी, शीतला माता, पटन देवी और सरस्वती। तो इसका आंसर हो जाएगा पाँच का सी, पटन देवी। छठा प्रश्न है कि मुगल काले कस्य समुद्धारो जाता है? मुगल काल में किसका समुद्धार हुआ, उद्धार हुआ, किस नगर का बल्कि? तो मुदगलस्य, भोजपुरस्य, मगधस्य और पाटलिपुत्रस्य। स्वाभाविक है कि ये पाटलिपुत्र के नाम से जुड़ा हुआ है, तो छठा का आंसर हो जाएगा आपका डी, पाटलिपुत्रस्य। सातवां है कि पाटलिपुत्र नगरे प्रसिद्धम किमस्ति? पाटलिपुत्र नगर में प्रसिद्ध क्या है? गोलगृहम, बौद्ध मंदिरम, जैन मंदिरम, ताजमहलम। तो ये सब तो है नहीं, बौद्ध मंदिर है नहीं, जैन मंदिर है नहीं, ताजमहल तो है ही नहीं, ये आगरा में है। तो सात का आंसर हो जाएगा ए, गोलगृहम यानी गोलघर। आठवां प्रश्न है कि गोविंद सिंह सिख संप्रदाय से कति गुरु आसीत? गोविंद सिंह, गुरु गोविंद सिंह भी कह लें, सिख संप्रदाय के कैमा गुरु थे, सप्तम, दशम, पंच या नवम। तो आठ का आंसर हो जाएगा आपका बी यानी दशम। चलिए नौवें प्रश्न की ओर बढ़ते हैं कि गांधी सेतु कुत्र अस्ति? गांधी सेतु कहाँ है? तो मोदक, मुदगल नगरे, भागलपुर नगरे, पाटलिपुत्र नगरे और आरा नगरे। तो आप जान गए कि नौ का आंसर हो जाएगा सी, पाटलिपुत्र नगरे। दसवां, पाटलिपुत्र से शोभा कस्य समय सुतराम समृद्धम। सुतराम मतलब होता है और अधिक समृद्ध हुआ। किसकी? पाटलिपुत्र की शोभा जो है किसके समय में और अधिक समृद्ध हुआ? तो दस का आंसर हो जाएगा, इसका तो ऑप्शन है चंद्रगुप्तस्य, कुंवर सिंहस्य, अकबरस्य, अशोकस्य। तो दस का आंसर हो जाएगा डी, अशोकस्य, अशोक के समय में। ग्यारहवां प्रश्न है, अशोकस्य काले अस्य नगरस्य वैभवम कीदृशम आसीत्? अशोक के समय में इस नगर का वैभव कैसा था? सुतराम समृद्धम, जलप्लावितम यानी पूरा जल से भरा हुआ था, जीर्णम बहुत खराब था, कोलाहलम। तो ग्यारह का आंसर हो जाएगा ये सुतराम समृद्धम, बहुत ही अच्छा समृद्ध था। बारह नंबर, चंद्रगुप्तस्य मौर्यस्य काले रक्षा व्यवस्था कीदृशी आसीत्? चंद्रगुप्त मौर्य के समय में इसकी रक्षा व्यवस्था कैसी थी? अतिकोचम, निवादम, उत्कृष्टा, हलाहलम। तो बारह का आंसर हो जाएगा सी, उत्कृष्टा, बहुत ही अधिक अच्छी थी। काव्य मीमांसा नामकम ग्रंथ का लिखत, प्रश्न संख्या तेरह है। काव्य मीमांसा नामक ग्रंथ किसने लिखा? अलिखत, ये लंग लकार है, तो अलिखत माने लिखा, भूतकाल। तो तेरह का आंसर हो जाएगा आपका, याद रखेंगे तेरह में काव्य मीमांसा नामक ग्रंथ राजशेखर ने लिखा था। चौदह, पाटलिपुत्रे कदा कौमुदी महोत्सव प्रचलित आसीत्? पाटलिपुत्र में कब कौमुदी महोत्सव प्रचलित था? कब था, किस समय में? वसंत काले, वर्षा काले, हेमंत काले, शरद काले। तो चौदह का आंसर हो जाएगा डी, शरद काले।
पंद्रह कस्य नामांतरम पुष्पुरम कुसुमपुरम वा प्राप्यते। किसका नामांतर? नामांतर का मतलब होता है बदला हुआ नाम। किसका बदला हुआ नाम पुष्पपुर या कुसुमपुर ऐसा मिलता है? तो वाराणस्या, पाटलिपुत्रस्य, भोजपुरस्य, मगधस्य। तो पंद्रह का आंसर हो जाएगा बी, पाटलिपुत्रस्य। सोलह नंबर है कस्य नगरस्य, किस नगर का इतिहास सार्ध सहस्रम वर्षम परिमितः, हजार वर्षों से भी पुराना है। मगधस्य, अंगस्य, पाटलिपुत्रस्य या मिथिलाया। तो सोलह का आंसर हो जाएगा सी, पाटलिपुत्रस्य। सत्रह नंबर क्वेश्चन है पाटलिपुत्रम वर्तमान समय कह नामना प्रसिद्धम आगतम। पाटलिपुत्र अभी वर्तमान समय में किस नाम से प्रसिद्ध है? तो मुंगेर, आरा, हाजीपुर, पटना। बहुत ही आसान आंसर लग रहा है आपका। तो सत्रह का डी, पटना। अठारह नंबर का महोत्सव महान समारोह आसीत। कौन सा महोत्सव महान समारोह था उस समय में पाटलिपुत्र के समय में? तो दुर्गा पूजा, कौमुदी, गणेश पूजा, सूर्यव्रत। तो अठारह का आंसर हो जाएगा सही पहचाना आपने बी, कौमुदी। कौमुदी महोत्सव कदा अवसरे दृश्यते। ध्यान दें, मिलता जुलता प्रश्न है, घुमा फिरा के आपसे पूछा जाएगा कि कौमुदी महोत्सव किस अवसर पर देखा जा गया था उस समय, किस अवसर पर होता था बल्कि। तो दुर्गा पूजा अवसरे, गणेश पूजा, सूर्य षष्ठी और बसंत पंचमी। आपने यदि पढ़ा होगा सही से तो आपको याद होगा कि दुर्गा पूजा अवसरे, दुर्गा पूजा के अवसर पर। बीस नंबर प्रश्न है कि कौमुदी महोत्सव कदा अतीव प्रचलित है। देखिए कितना मिलता जुलता प्रश्न है कि कब बहुत प्रचलित था ये कौमुदी महोत्सव। आंग्ल शासन काले, अंग्रेज के शासन काल में, गुप्त शासन काले, मुगल काले या शक काले। तो बीस का आंसर हो जाएगा बी, गुप्त शासन काले। पाटलिपुत्र से कस्याम दिशि गंगा नदी प्रवहति। इक्कीस नंबर प्रश्न है पाटलिपुत्र के किस दिशा में गंगा नदी बहती है? पूर्वस्याम, दक्षिणस्य, उत्तरस्याम, पश्चिमस्य। तो इक्कीस का आंसर हो जाएगा सी, उत्तरस्याम। सिख संप्रदाय दस, सिख संप्रदायस्य दसवां गुरु का बाईस नंबर है गोविंद सिंह, जगवीर सिंह, नानक, महावीर। तो ये गोविंद सिंह यानी बाईस का ए हो जाएगा। गुप्त शासन काले का महोत्सव अति प्रचलित है। तेईस नंबर, गुप्त शासन काल के समय में कौन सा महोत्सव प्रचलित था? बहुत ही अति माने बहुत प्रचलित था। गणेश पूजा, छठ पूजा, कौमुदी, बसंत पंचमी। फिर से वो प्रश्न आ गया है, लेकिन ये कुछ घुमा फिरा के पूछा गया है आपको दिग्भ्रमित करने के लिए। बिल्कुल दिग्भ्रमित होने की जरूरत नहीं है। इसका आंसर हो जाएगा तेईस का सी, कौमुदी। चौबीस नंबर, कदा पाटलिपुत्रम वर्ष सहस्र परिमितम जीर्णताम। कब पाटलिपुत्र जो है हजारों वर्षों तक जीर्ण काल की अवस्था में पड़ा रहा? तो मध्यकाले, मुगल काले, आंग्ल काले, शक काले। तो चौबीस का आंसर हो जाएगा ए, मध्यकाले।
पच्चीस नंबर प्रश्न है, पाटलिपुत्र कह बहुकृत्य समागत। पाटलिपुत्र में कौन बहुत बार आया, आया जाया करते थे, बार बार आया जाया करते थे? महावीर, अकबर, दशरथ, भगवान बुद्ध। तो पच्चीस का आंसर हो जाएगा आपका डी, भगवान बुद्ध। छब्बीस है, नगरस्य शोभा कस्य समय सुतराम समृद्धम। नगर की शोभा किसके समय में बहुत ही सबसे अधिक अच्छी हो गई थी? तो अकबरस्य, अशोकस्य, चंद्रगुप्तस्य, दशरथस्य। तो छब्बीस का आंसर हो जाएगा आपका बी, अशोकस्य। गांधी सेतु नाम कः महादेशस्य दीर्घतमः सेतु अस्ति? गांधी सेतु नाम का कौन, किस, कह महादेशस्य, किस महादेश का सबसे बड़ा सेतु यानी पुल है गांधी सेतु? किस महादेश की बात हो रही है? तो अफ्रीका, एशिया, अमेरिका, यूरोप। आप जानते ही हैं कि गांधी सेतु कहाँ है, भारत में है, तो किस महादेश में पड़ता है? तो एशिया में पड़ता है। तो सत्ताईस का हो जाएगा बी। बिहार प्रांतस्य राजधानी का अस्ति। अब इतना आसान प्रश्न पूछा गया है कि बिहार राज्य की राजधानी कौन है? वैशाली, भागलपुरम, मौदगल नगरम, पाटलिपुत्र नगरम। तो क्या बताया जाए इसका आंसर? अट्ठाईस का डी आपने सही पहचाना, पाटलिपुत्र नगरम। उनतीस नंबर, कस्य महापुरुषस्य जन्मस्थानम पाटलिपुत्रे अस्ति? किस महापुरुष का जन्मस्थान पाटलिपुत्र में है? गुरु नानकस्य, राजा राम मोहन रायस्य, महावीरस्य, गुरु गोविंद सिंहस्य। तो उनतीस का आंसर हो जाएगा आपका डी, सही पहचाना आपने, गुरु गोविंद सिंहस्य। तीस नंबर, कस्य काले पाटलिपुत्रस्य रक्षा व्यवस्था संपन्नम आसीत्? किस काल में, किसके काल के समय में पाटलिपुत्र की रक्षा व्यवस्था बहुत ही संपन्न था? तो तीस का ऑप्शन है समुद्रगुप्तस्य, चंद्रगुप्त मौर्यस्य, अशोकस्य और महाराणा प्रतापस्य। तो तीस का आंसर हो जाएगा बी, चंद्रगुप्त मौर्यस्य। इकतीस है, कस्य राजधानी नगरम <clears throat> पाटलिपुत्रमस्ति? किसका राजधानी नगर पाटलिपुत्र है, किस राज्य का है? तो बिहार प्रदेशस्य, उत्तर प्रदेशस्य, मध्य प्रदेशस्य, गुजरात प्रदेशस्य। बहुत ही आसान है, तो ए बिहार प्रदेशस्य। बत्तीस नंबर, बिहारस्य कस्मिन् नगरे गोलगृहमस्ति? ये प्रश्न एक बार और आया था, लेकिन ये घुमा फिरा के आया है कि बिहार के किस नगर में गोल गृहम यानी गोल घर है? पाटलिपुत्र नगरे, पहरपुर ग्रामे, सासाराम नगरे, बक्सर नगरे। आपको दिग्भ्रमित करने के लिए कई सारे ऑप्शन मिलेंगे, लेकिन इसका आंसर हो जाएगा बत्तीस का ए, पाटलिपुत्र नगरे। तैंतीस नंबर, नगरस्य शोभा कस्य समय सुतराम समृद्धम? नगर की शोभा किसके समय में बहुत ही अच्छी हो गई थी? तो तैंतीस का आंसर हो जाएगा आपको, ये कई बार प्रश्न आ चुके हैं अभी, लेकिन ये घुमा फिरा के आए हैं, अकबरस्य, अशोकस्य, चंद्रगुप्तस्य और दशरथस्य, तो इसका आंसर हो जाएगा अशोकस्य, बी। चौंतीस नंबर, गांधी सेतु नाम कह महादेशस्य दीर्घतमः सेतु अस्ति। गांधी सेतु नाम किस महादेश का सबसे लंबा पुल है? ये भी प्रश्न आया था, लेकिन कुछ अलग ढंग से आया था। तो अफ्रीका, एशिया, अमेरिका, यूरोप, तो इसका आंसर हो जाएगा चौंतीस का बी, एशिया। पाटलिपुत्र से देखिए किस तरह से प्रश्न आएंगे, खाली जगह दे दिया गया, दिशि गंगा नदी प्रवहति, पाटलिपुत्र के खाली जगह दिशि दिशा में गंगा नदी प्रवहति, गंगा नदी बहती है, रिक्त स्थानानि पूर्यत, रिक्त स्थान की पूर्ति करें। तो देखिए ऑप्शन पूर्वस्याम, दक्षिणस्याम, पश्चिमस्याम, उत्तरस्याम। आप जान गए होंगे पैंतीस का आंसर होगा डी, उत्तरस्याम। छत्तीस नंबर, गोविंद सिंह सिख संप्रदाय से खाली जगह गुरु आसित। ये खाली जगह में इस तरह के प्रश्न आ रहे हैं कि गोविंद सिंह सिख संप्रदाय के कैमा गुरु थे, इस तरह से प्रश्न आएंगे खाली जगह स्थान भरने के लिए, स्थानानि पूर्यत। तो दसवां, अष्टम, नवम, प्रथम, तो सभी लोग जानते हैं कि गुरु गोविंद सिंह सिख संप्रदाय के कैमा गुरु थे, तो ये थे दसम गुरु, यानी छत्तीस का ए। सैंतीस नंबर, पाटलिपुत्र कह बहुकृत्य समागत, पाटलिपुत्र में कौन बार बार आया करते थे? प्रश्न आया था बड़ा अभी थोड़ी देर पहले, लेकिन देखेंगे इसकी प्रकृति में अंतर है। तो महावीर, अकबर, दशरथ, भगवान बुद्ध, सैंतीस का होगा डी, भगवान बुद्ध। अड़तीस, एशिया महादेशस्य दीर्घतम सेतु कह, देखिए सैंतीस चौंतीस नंबर में देखिए कि गांधी सेतु नामक का महादेशस्य दीर्घतम सेतु, यहाँ क्या है, एशिया महादेश का सबसे लंबा पुल कौन है? राजेंद्र सेतु, नेहरू सेतु, गांधी सेतु और इंदिरा सेतु। बिल्कुल भ्रमित होने की जरूरत नहीं है, गांधी सेतु सी अड़तीस का। उनचालीस, पाटलिपुत्र नगरे प्रसिद्धम खाली जगह अस्ति। अब पाटलिपुत्र में नगर में प्रसिद्ध क्या है? रिक्त स्थानानि पूर्यत, गोलगृहम, कुसुमपुरम, ताजमहलम, माधवपुरम। तो उनचालीस का हो जाएगा ये गोलगृहम, गोलघर। चालीस, गंगाया उपरि गांधी सेतु नाम महादेशस्य खाली जगह है, दीर्घतम सेतु अस्ति, रिक्त स्थानी पूर्यत। गंगाया गंगा के ऊपर में गांधी सेतु नाम खाली जगह महादेश, यानी किस महादेश का दीर्घतम में सबसे लंबा सेतु माने पुल है? तो देखिए कई बार ये प्रश्न आ गए हैं, लेकिन कितने घुमा फिरा के आ रहे हैं आपको दिग्भ्रमित करने के लिए। एक प्रश्न को समझ लें, उससे कई उत्तर आपके निकल जाएंगे। तो सही पहचान आपने चालीस का होगा सी, एशिया महादेशस्य। इकतालीस प्रश्न, पाटलिपुत्रस्य नामांतरम खाली जगह प्राप्यते। पाटलिपुत्र का बदला हुआ नाम क्या है? मिलता है रिक्त स्थानानि पूर्यत, केशवपुरम, माधवपुरम, राघोपुरम, कुसुमपुरम। तो इकतालीस का आंसर होगा डी, कुसुमपुरम।
तो इकतालीस के डी पर जो है आप चिन्ह लगाएंगे और हो जाएगा इकतालीस का डी कुसुमपुरम। बयालीस कौमुदी महोत्सव खाली जगह प्रचलित है, रिक्त स्थानानि पूर्यते। कौमुदी महोत्सव इस तरह के प्रश्न आए थे, लेकिन खाली स्थान रिक्त स्थान की तरह नहीं आए थे। तो ये मौर्य शासन काले, आंग्ल शासन काले, गुप्त शासन काले या कुसुमपुरम, कुसुमपुरम तो होगा ही नहीं। तो बयालीस का आंसर हो जाएगा आपका सी, यानी गुप्त शासन काले। तैतालीस है पाटलिपुत्र किस नदी के किनारे अवस्थित है। चलिए अब हिंदी की प्रश्न की ओर चलें। आपने संस्कृत के बारे में भी देखा, इस तरह के प्रश्न आ सकते हैं और हिंदी में भी इस तरह के प्रश्न आ सकते हैं, हिंदी भाषा में संस्कृत में ही। तो पाटलिपुत्र किस नदी के किनारे अवस्थित है, ये भी क्या सोचने की बात है, आप बिल्कुल जान रहे हैं इसके बारे में। तो तैंतालीस का आंसर हो जाएगा बी गंगा। अन्य ऑप्शन देखने की जरूरत ही नहीं है। चौवालीस नंबर राजशेखर की रचना कौन सी है? तो चौवालीस का आंसर हो जाएगा ए काव्य मीमांसा। पैंतालीस में कौमुदी महोत्सव किस ऋतु में मनाया जाता था? यहाँ ऑप्शन देखिए, बसंत ऋतु में, वर्षा ऋतु में, ग्रीष्म ऋतु में, शरद ऋतु में। तो पैंतालीस का आंसर हो जाएगा डी, आपने सही पहचाना, शरद ऋतु में। छियालीस गांधी सेतु पुल कहाँ अवस्थित है? अब ये भी क्या कहने की बात है, आरा, सासाराम, पहाड़पुर, पाटलिपुत्र। तो छियालीस का आंसर बिना निसंकोच आप लगाइए डी पाटलिपुत्र। सैतालीस पाटल पुष्पों की पुत्तलिका रचना के आधार पर पटना का कौन सा नाम है? पटना के तो कई नाम है, इसमें जितने भी दिए गए हैं, पुष्पपुर, कुसुमपुर, पाटलिपुत्र, पटना तो है ही, ये सभी पटना के ही नाम है। लेकिन पाटल पुष्पों की पुत्तलिका इस रचना के आधार पर तो पाटल पुष्प को ही पाटल कहते हैं। तो सैंतालीस का आंसर हो जाएगा आपका, बिल्कुल सही पहचाना आपने, ए पुष्पपुर। अड़तालीस कुटनिमतम काव्य के कवि कौन है? तो कई सारे ऑप्शन है, राजशेखर, दामोदर गुप्त, विशाखदत्त और कालिदास। तो अड़तालीस का आंसर हो जाएगा बी दामोदर गुप्त। उनचास नंबर प्रश्न है, पाटलिपुत्र पटना के नाम से कब प्रसिद्ध हुआ? देखिए ऑप्शन, बहुत सारे ऑप्शन दिए गए हैं। तो पटना के नाम से कब प्रसिद्ध हुआ? तो मुगल वंश काल में, अंग्रेजों के समय में, मध्यकाल में, गुप्त वंश काल में। तो ये प्रसिद्ध हुआ था सी मध्यकाल में। पचास नंबर प्रश्न है, पटना का इतिहास कितना पुराना है? पच्चीस सौ वर्ष, दो हजार वर्ष, पंद्रह सौ वर्ष, एक हजार वर्ष। तो इसका आंसर हो जाएगा पचास का ए पच्चीस सौ वर्ष। इक्यावन नंबर प्रश्न, यूनान का राजदूत कौन था? फाहियान, ह्वेनसांग, मेगास्थनीज, अरस्तु।
सोचिए, फाहियान, ह्वेनसांग, मेगास्थनीज, अरस्तु, तो इक्यावन का आंसर हो जाएगा सी, मेगास्थनीज। बावन पटना नगर की पालिका देवी कौन है? संस्कृत में आया था, अभी हिंदी में आ रहा है। शीतला देवी, काली, पटन देवी, गौरी, सोचने की जरूरत ही नहीं है, ऑप्शन होगा सी, पटन देवी। तिरपन नंबर प्रश्न, मेगास्थनीज पटना किसके समय में आया था? देखिए मिलता जुलता नाम है, अशोक, चंद्रगुप्त मौर्य, मुगल वंश काल में, अंग्रेजों के समय में, तो तिरपन का हो जाएगा बी, चंद्रगुप्त मौर्य। और अंतिम प्रश्न, इस सेट का अंतिम प्रश्न चौवन नंबर आ रहा है कि पटना में कौमुदी महोत्सव कब मनाया जाता था? कौमुदी महोत्सव पर बहुत सारे प्रश्न आए हैं, लेकिन घुमा फिरा के आए हैं। तो गुप्त वंश काल में, मुगल वंश काल में, अशोक के समय में, अंग्रेजों के समय में, तो इसका आंसर होगा चौवन का ए, गुप्त वंश काल में। तो दोस्तों ये था एक से लेकर के चौवन तक आपके सेट दो में इसके प्रश्न और उत्तर मैंने बताए। और ये भी जान लें कि इससे और अधिक इस पाठ में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन की कोई गुंजाइश नहीं है। आप कमेंट्स करेंगे कि आपके कितने उत्तर सही हुए, और साथ ही यह भी बताएंगे कि अगला वीडियो जो तृतीय पाठ होगा हमारा, वो आप कब देखना चाहते हैं। दूसरी बात कि आप जब भी देखते हैं वीडियो, कम से कम लाइक किया कीजिए। लाइक करने से क्या होता है कि मुझे अगले वीडियो बनाने के लिए मोटिवेशन मिलता है। आपके कुछ चाहते नहीं, आपके इसके लिए कुछ देने नहीं पड़ते, आपको कुछ पैसे खर्च करने नहीं पड़ते हैं, बल्कि मुझे अगले वीडियो बनाने के लिए मोटिवेशन आता है कि हाँ इतने लोग लाइक कर रहे हैं, ये चाह रहे हैं कि ये वीडियो देखें। तो बने रहें मेरे अगले वीडियो देखने के लिए, जो कुछ ही दिनों में, एक या दो दिनों में आने वाला है सेट थ्री। तब तक के लिए धन्यवाद। तो दोस्तों कैसा लगा मेरा यह वीडियो, आप कमेंट्स करेंगे और यह भी बताएंगे कि मैं अगला वीडियो कब बनाऊं। यदि आप मेरा दो तीन पहला वीडियो नहीं देख पाए हो, दूसरा देख रहे हैं या तीसरा देख रहे हैं, तो अंत में मैं वीडियो के नीचे एक लिंक शेयर कर दूंगा, जिससे सभी वीडियो आपके मिल जाएंगे। और वैसे लोग जो अभी तक नए आए हैं इस चैनल पर, उनसे मैं नम्र निवेदन करता हूं कि मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, अपने दोस्तों के बीच शेयर कर दें। तो बने रहे मेरे अगले वीडियो देखने के लिए। धन्यवाद।